नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बात और, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को इसी तरीके के अपडेट्स मिलते रहें। और जो मित्र पहले से ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहली सूचना है टीजीटी पीजीटी भर्ती की। दोस्तों tgt pgt की चालीस हजार पदों की भर्ती अगले माह से शुरू हो जाएगी। इसके बारे में मैंने आप लोगों से बताया था कि अब तक की रिकॉर्ड भर्ती होने वाली है। इसमें लिखा है नीचे कि सूबे के चार हजार तीन सौ उन्नीस सहायता प्राप्त हाई स्कूल व इंटर कॉलेज में शिक्षकों के प्रधानाचार्यों के उनतालीस हजार सात सौ चार रिक्त पदों पर भर्ती अक्टूबर के अंत में शुरू होगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक से-, शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने सभी स्कूलों में सात अगस्त तक खाली पदों की सूचना मांगी थी और यही सूचना अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक महेंद्र देव ने भी संयुक्त शिक्षा निदेशकों से मांगी थी। प्रधानाचार्य व प्रधानाध्यापक के दो हजार सात सौ उनचास, प्रवक्ता पीजीटी के छह हजार छह सौ पंचानवे और प्रशिक्षित स्नातक यानी टीजीटी, टीजीटी के लिए तीस हजार दो सौ साठ रिक्त पदों की सूचना दिए जाने की जानकारी मिली है। तो दोस्तों यह बहुत बड़ा मौका है आप लोगों के लिए, अध्यापक बनने के लिए, नौकरी पाने के लिए। अभी तक इतनी बड़ी भर्ती कोई भी नहीं आई थी। नीचे लिखा कि चयन बोर्ड द्वारा हाईकोर्ट में दिए गए हलफनामे के अनुसार इन पदों पर भर्ती का विज्ञापन अक्टूबर के अंत तक जारी हो जाएगा। चयन बोर्ड ने अक्टूबर 2021 तक भर्ती पूरी करने का लक्ष्य रखा है, लेकिन deputy CM doctor Dinesh Sharma ने अगस्त अंत में चयन बोर्ड के अध्यक्ष वीरेश कुमार और सदस्यों के साथ बैठक करके साल भर में भर्ती पूरी करने का निर्देश दिया है। उन्नीस सौ बयासी से अस्तित्व में आए चयन बोर्ड ने इससे पहले इतने अधिक पदों पर एक साथ भर्ती नहीं निकाली थी। हालांकि चयन बोर्ड ने आधिकारिक रूप से कोई भी आंकड़ा जा-, जारी नहीं किया है और अपर शिक्षा निदेशक कार्यालय के सूत्रों के अनुसार प्रत्येक स्कूल में अध्ययनरत छात्र एवं रिक्त पदों की सूचना जुटाई गई है। तो अब ये भर्ती आपकी अगले महीने आएगी, देर से आई दुरुस्त आएगी। और इसी भर्ती के बारे में अलग-अलग समाचार पत्रों ने अपने-अपने हिसाब से अलग-अलग सूचनाएं दी हैं। सूचनाएं तो लगभग एक ही हैं, पदों का विवरण एक भी एक ही दिया है और ये भी सभी में लिखा हुआ है कि ये जो भर्ती है अक्टूबर के महीने में आ जाएगी। ये देखिए दूसरा समाचार पत्र है, उसमें भी वही बातें लिखी हुई हैं। इसके बाद में अगली सूचना है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। इसके बारे में भी समाचार पत्रों में जगह दी गई है और लिखा है हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की भर्ती मामले में राज्य सरकार समेत अन्य अभ्यर्थियों की विशेष अपीलों पर अंतिम सुनवाई मंगलवार को शुरू कर दी। अगली सुनवाई छब्बीस सितंबर को है। याचिकाओं में एकल न्यायाधीश के उस फैसले को चुनौती दी गई जिसमें भर्ती परीक्षा में न्यूनतम अर्हता अंक सामान्य वर्ग के लिए पैंतालीस प्रतिशत और आरक्षित वर्ग के लिए चालीस प्रतिशत रखने के निर्देश दिए गए हैं। तो अब जो इसकी सुनवाई होगी वो छब्बीस तारीख को होगी और जो भी अपडेट्स होंगी इसकी तो मैं देता ही रहता हूँ और आपको मिलती रहेगी।
इसके बाद में अगली सूचना है वीडियो भर्ती ओएमआर सीट देने के निर्देश। हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को ग्राम विकास भर्ती वीडियो की ओएमआर सीट आठ सप्ताह में याची को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। याची कहना कि उसकी कॉपी का मूल्यांकन ठीक से नहीं किया गया था और यह आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र ने जौनपुर के संतोष कुमार व दो अन्य की याचिका पर दिया है। इसके बाद में एक और सूचना है और ये लोक सेवा आयोग की है। लिखा पेपर लीक की जांच में फंसी दो बड़ी भर्तियां। नीचे लिखा लोक सेवा आयोग की दो बड़ी भर्ती के परिणाम पेपर लीक के आरोपों की जांच के कारण अटके हैं और इनमें से एक है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी यानी R O A R O pre 2016 और दूसरी है एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018। नीचे लिखा है R O A R O pre 2016 परीक्षा को ढाई साल से अधिक हो गए और तीन सौ इकसठ पदों के लिए 27 नवंबर 2016 को हुई परीक्षा के दौरान लखनऊ के एक सेंटर से पेपर लीक होने के आरोप लगे थे, जिसकी सीबीसीआईडी ने जांच की और दो साल बाद पिछले दिनों इस एजेंसी ने रिपोर्ट दी कि वो पेपर लीक के साक्ष्य नहीं मिले। आयोग में परिणाम जारी करने की तैयारी चल रही थी कि पेपर लीक की शिकायत करने वाले आईपीएस अमिताभ ठाकुर ने जांच पर सवाल उठाते हुए पुनर्विचार याचिका दायर कर दी है। लिहाजा मामला ठंडे बस्ते में चला गया और आयोग इस भर्ती को छोड़ करके आर ओ ए आर ओ 2017 की भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ा रहा है। नीचे लिखा है एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 परीक्षा 29 जुलाई को हुई थी और एसटीएफ ने पेपर लीक में आयोग की परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार व प्रिंटिंग प्रेस के कर्मचारी को गिरफ्तार किया था। दोनों ही भर्तियां काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और चर्चा है कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का जो परिणाम है वो आ सकता है, लेकिन आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह के बारे में कोई भी जानकारी अब मिल नहीं पा रही है। पहले तो ऐसी चर्चा थी जब क्लीन चिट दिया था जांच एजेंसी ने कि जो साक्ष्य हैं वो उनको नहीं मिले हैं, जिसकी मोबाइल पर वो पेपर आया था आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह का, उसकी मृत्यु हो गई है। और तब ऐसा लगा था कि आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह का जो परिणाम है वो बहुत जल्द आ जाएगा, लेकिन उसके बाद जैसे ही अमिताभ ठाकुर ने पुनर्विचार याचिका दाखिल की और उसके बाद लोक सेवा आयोग ने इस भर्ती को वहीं पर रोक दिया। इसके बाद में अगली सूचना है संघ लोक सेवा आयोग की। UPSC में रैंक से नहीं मिलेगा कैडर, ट्रेनिंग के बाद पता चलेगा आईएएस या आईपीएस। संघ लोक सेवा आयोग भर्ती करता है आईएएस, आईपीएस इत्यादि भर्तियों की और उसमें एक बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है, सरकार करने जा रही है। और बदलाव ये है कि केवल परीक्षा में जो अंक प्राप्त होते हैं उनके अनुसार ही आईपीएस या आईएएस का कैडर नहीं मिलेगा। और जब आपकी ट्रेनिंग होगी, ट्रेनिंग के दौरान आपकी क्षमता देखी जाएगी, कैपेबिलिटी देखी जाएगी कि आप आईपीएस बनने लायक हैं या नहीं है, या आईएएस बनने लायक हैं या नहीं है। और आपकी क्षमता के अनुसार और आपके व्यवहार के अनुसार आपको रैंक मिलेगी आईएएस की, आईपीएस की, आईआरटीएस की, जो भी भर्तियां होती हैं उनकी। और जब रिजल्ट आएगा, UPSC का जो एग्ज़ाम होता है, प्री मेंस और साक्षात्कार, उसके बाद से सभी विद्यार्थियों को ट्रेनिंग दी जाएगी और ट्रेनिंग के बाद में ही ये निर्णय लिया जाएगा कि ये अभ्यर्थी आईपीएस बनने लायक है या आईएएस बनने लायक है। और उसकी पूरी तैयारी हो गई है। अब देखते हैं ये कब से लागू होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे बदलाव संघ लोक सेवा आयोग में होने वाले हैं। यहाँ पर लिखा है कई और बड़े बदलाव। इस प्रस्ताव के अनुसार मोदी सरकार सिविल सर्विसेज परीक्षा के सालों पुराने सिस्टम में बहुत बड़ा बदलाव लाएगी। इसके तहत परीक्षा में सफल लोगों के लिए नौकरी और काडर चुनने में उनके किताबी ज्ञान के साथ ही उनका व्यवहारिक ज्ञान भी अहम भूमिका निभाएगा। जमीनी ज्ञान में मिले अंक से ही यह तय होगा कि वे किस सेवा और किस राज्य में जाने लायक हैं। इसका मतलब यह है कि परीक्षा में टॉपर को आईएएस काडर न मिले और कम रैंक में आने वाले को भी ट्रेनिंग में बेहतर प्रदर्शन करने के दौरान आईएएस बनने का मौका मिल जाए। तो ये सही बात भी है। आ, केवल पढ़ाई लिखाई से ही मतलब नहीं होता है कि विद्यार्थी में किस चीज़ की क्षमता है, किस चीज़ की क्षमता नहीं है, वो डिसीज़न मेकर है या नहीं, उसमें साहस है या नहीं, उसमें किस प्रकार की क्षमता है, ये ट्रेनिंग के दौरान ही पता चलता है और समय समय पर बदलाव होना भी चाहिए। उसके बाद में एक और सूचना है EWS सवर्ण आरक्षण की। इसमें लिखा है कि आरक्षण में उम्र की छूट नहीं है। तो इसके बारे में स्पष्ट कर दिया है डीओपीटी ने कि जो EWS 10% रिजर्वेशन दिया गया है उसमें नौकरियों में तो छूट रहेगी और प्रवेश में भी छूट रहेगी किसी भी विद्यालयों इत्यादि में, लेकिन उम्र में छूट नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर लिखा है डीओपीटी ने अपनी ही सरकार के दूसरे मंत्रालय के आग्रह को खारिज करते हुए आर्थिक रूप से कमजोर स्टूडेंट्स को सरकारी नौकरियों में आरक्षण की सुविधा के तहत उम्र में छूट देने से इनकार कर दिया। सरकार ने जब इनके लिए 10% आरक्षण का कानून बनाया था तो इसमें परीक्षा में बैठने के लिए उम्र में छूट के रूप में नहीं थी और इस कानून के लागू होने के बाद निकली पहली सरकारी नियुक्ति के बाद यह बात सामने आई थी। आमतौर पर एससी एसटी को 5 साल और ओबीसी को 3 साल उम्र की छूट मिलती है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन मित्रों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।